कि आज हम लोग मेरे प्रीयों इस बारे में ध्यान देंगे कि what is your motive in serving the Lord क्या आपका उदेश है क्या आपकी भावना है क्या किस कारण से आप प्रभू ईशु की सेवा करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं क्या कारण है what is your motive आज भी हम देखते हैं 2020 साल हो गए परनतु ईशु मसी का सूसमा चार अभी तक दुनिया की छोड तक नहीं पहुँचा दुनिया की बात कर रहे हैं तो हम अपने भारत देश को ही ले वहां के कई गामों में आज तक ईशु का नाम लोग जानते नहीं है सुना नहीं है जबकि कोको कोला पेपसी पाले जी सब गाउं गाउं के लोग जानते हैं क्या होता है पाले जी पेपसी कोको कोला परनतु यशु मसी का नाम क्यों नहीं जानते तो मेरे प्रिवा आज कुछ कारणों के वज़ा से जैसे बाइबल बताती है कि क्या होना चीए उद्देश हमारी कखाई के लिए आज हम देखते हैं कि कई लोग सैखड़ों लोग कि प्रश के सेव से रहे हैं कर प्रभु की सेवा में से आ रहे हैं कि छी सा आप प्रभु की सेवारी करने लगना प्रभुategल bit और कई लोग कहते हैं प्रभु की सेवा पास्टर बनना तो बड़ा आदर की बात है और बड़ा असान भी है क्या हुआ तो एक पास्टर नहीं मुझे बताया था कि पास्टर लोग एक दिन काम करते हैं वो भी तीन-चार घंटे या जाद जाद पांच घंटे संडे के दिन औ защity बढ़ार यह कभी कुछ फास्टिंग रही किसी दिन बस अगर हम अगर सेकुलर जॉब में तो दुनिया के नोकरियां है अगर आप अकाउंटेंट है टीचर्ऐर हो नर्स हो डॉक्तर है चार्टर्ड एंकाउंटेंट है कोई भी प्रोफेशनल आप हो या एलेक्रिशियन है मेसन है आपको आठ नौ दस घंटे डूटी करनी पड़ेगी तब जा कि आपको पैसे मिलेंगे पास्टर का काम वो पास्टर नहीं में को बताय बोला कि लोग जल्दी से आने के लिए इच्छुक हो जाते हैं प्रभू की सेवा करने के लिए पास्टर बनने के लिए क्योंकि छे दिन आराब एक दिन काम तो मेरे प्रियों आज हम देखेंगे कि क्या उदेश है सेवा करने का अपने आपको जब आप ये संदेश को सुनते हैं अपने मनों को जाचे कि क्या आपका उदेश है आप हो सकता प्रभू की सेवा कर रहे हों कई साल से या अभी आप ट्रिनिंग कर रहे हैं या आप इच आती है कि उनका जो कारण था उदेश था वो सही नहीं था आईए हम पढ़ेंगे रोमियो की किताब 16 अध्याय और उसका 17 और 18 वचन यहां लिखा हुआ है रोमियो की किताब 16 अध्याय 17 और 18 वचन अब हे भाईयो मैं तुमसे विंती करता हूं कि जो लोग उस सिक्षा के वि करते हैं उन्हें तार लिया करो और उनसे दूर रहो क्योंकि ऐसे लोग हमारे प्रभु इश्व मसी की नहीं परन्तु अपने पेट की सेवा करते हैं और चिकनी चुपड़ी बातों से सीधे साधे मन के लोगों को बहका देते हैं मेरे प्रियों यहां सपस्ट लिखा हुआ हैं साफ साफ रिती से लिखा हुआ है कि क्या वह प्रभु इश्व की सेवा नहीं कर रहे हैं परनी पेड की सेवा कररे हैं दियार सर्विंگ और ऑन बेली उनकी सेवा काई अपने पेट के लिए हैं अगर हम एक और वचन पढ़ेंगे प्ली यो की किताब उसका तीसा आध्य और उसका 19 वावचन बड़ा सुन्दर वचन दिया हुआ है फिलिपियों की किताब तीस राध्या है और उसका 19 वावचन वहां लिखा हुआ है उनका अंत विनाश है उनका ईश्वर पेट है वे अपनी लज्जा की बातों पर घमण करते हैं और प्रित्वी की वस्तुओं पर मन लगाये रहते हैं, उनका अंत विनाश है, उनका इश्वर कौन है भई, इश्वर प्रभु इश्वर मसी नहीं है, पर अंतु पेट है, वे अपनी लज्जा की बातों पर घमन करते हैं, और प्रित्वी की वस्तुओं पर मन लगाये रहते तो मेरे प्रियों यहां पर भी बड़ी स्पश्टा से बताया है कई लोग जो सेवा कर रहा है वो अपनी पेट के लिए कर रहा है उनका इश्वर पेट है उनका बैली द्यार गॉड इस द्यार बैली तो हम देखते हैं कि आजकल चालू कर दिया मैं नॉर्ठ इंडिया में रहता हूं हर आध हे किलोमेटर में रोड में हर आधे किलोमेटर में चर्च है वहां आगा सामनै सामनै इधर उधर और क्या हो रहा है एक भाई आये थे चिन्नाई से वो बता है मेरी सड़क में दस चर्चेस हैं हम लोग अंड़मान निकोबार गए थे तो वहाँ हम जब हम घूम रहते हैं अंड़मान निकोबार तो हर स्ट्रीट में वहाँ एक चर्च था सोचिए ऐसे कई गाओं ऐसे कई शहर हैं जहां चर्चेस बिल्कुल नहीं है एक है लाखो के संख्या में केवर एक चर्च है मगर कई जगा देखिए क्यों आमने सामने चर्च हो रहा है कोई होटल में लगा रहा है कोई वो उसका किराया दे रहा है हॉल का बड़ा हाई रेंट बड़ी उंची फीज दे रहा है दो घंटे तीन घंटे संड़े के लिए और विचारे गरीब गरीब लोग आके ओ पैसे दे रहे हैं उनको या फॉरें से फॉरंड आ रहे हैं मगर नई जगाओं में अंड्रीज देरियां में न्यू एरियास मे उन तक पहुचा नहीं जा रहा है परन्तु जो लोग हैं एक चर्च से लेके वहां से निकाल के या उनकी जो भेड़े हैं उनको चुरा के दूसरा चर्च चालू कर लिया यहां फूट डाल के एक डिवाइड करके डिविजन करके अलग चर्च कलीसिया या हाउस प्रेयर च चर्च चालू कर दिया इस टाइप का हम देख रहे हैं बहुत हो रहा है तो साफसाफ बताती है बैबल की कई लोग जो सेवा कर रहे हैं वह कहीं कले कर रहे हैं अपने पेट पूझा के लिए उनका इश्वर पेट है वो ठीक है तो आज भी हम देखते हैं कई चर्चन में अ लोग नहीं आ रहा है तो लोग बोलते हैं आप फीस्ट हमक देंगे हम सब को खाना खिलाएंगे आजाओ अपने दोस्तों रिस्तेदार वो पास पड़ोसियों को सब को बुलाओ तो कई चर्चेस का नाम हो गया चिकन करी चर्च क्या चिकन करी चर्च क्योंकि वो हर महिने में दूद चार बार चार पांच संडे रहते हैं तो ज्यादा तर कुछ ना कुछ खाना या आयोजन रहता है उनका और जैसे मैंने देखा है कई चर्चेस में जैसे पता चला पहले स अनाउस कर दिया कि अगले संडे खाना है तो जैसे 50 लोग आया है उस संडे को तो जब खाने का संडे रहेगा जब चिकन करी बनी रहेगी बताएंगे कि चिकन करी अगले संडे बनेगी आप आईए अपने मित्रों को पडोसियों को रिस्तेदानों को ले आईए और वो भी आ और सब खा के हम लोग एक साथ प्रभु की आरातना करेंगे तो अगले संडे देखे तो भई पचास की जगा डबल हो गए सौ लोग आ गए और लोगों को खाने का पैटन देखेंगे तो इतना खा रहा है छोटा बच्चा भी मा लोग अपने बच्चे को छोटी-छोटी चार दे रहे हैं फेस्ट हो रहा है इश्व मसी ने क्या कहा था जहाना कि किताब अगर हम पढ़ेंगे कि जब वो रोटियों को म executing कर रहा था तो इश्व मसी ने कहा था कि कोई भी वेश्ट नहों कोई भी वो नत्थिंग शुड़ भी वेश्टेड मेरे प्रियों तो जब हम देखेंगे यहना छे उसका पांच से लेके 15 वचन तक तो उसमें दिया हुआ है कि इशु मसी ने सपस्ट रूप से कहा यहना छे बारा में कि बचे हुए टुकडे बटोर लो कि कुछ फेका ना जाए कुछ खोया ना जाए कुछ वेश्ट ना हो इंग्लिश में दिया हुआ है नत्थिंग शुड़ भी वेश्टेड गैदर दफ्राग्मेंट जो बचा हुआ है उसको बटोर लो और उन्होंने बटोरा और बारा टोकरी था वो सूचिये इश्ट मसी ने भी वेस्ट होने नहीं दिया तो आज हमारी कलीसियाओं में भले वो लोग कॉंट्रिबूट कर रहा है या फॉरें से फंड आ रहा है या कहीं से भी कोई डोनेशन दे रहा है मगर कोई तो कोई इस उद्देश से दे रहा है कि प्रभू अधिरिशम्हाना बेश्टेज वव रिसोसेज कहना बरबाद हो जाता है किसलोग भूकें हैं अब चले जाए रहे से जाता रिए अधियर में चॉक में कई भिकारी Іसलाइगों भूके लोग उनके पास खाना नहीं पर यहां पर लोग जादधा-जादा ले भून पा रहे ह और मैं तो ताजूब हो गया कुछ चर्चेस में मैंने देखा कि खाने के जैसे अनाउस कर दिया अब यह अगली संडे खाना है तो अगली संडे ठीक है 50 लोग आते थे तो उस दिन सुबह जैसे सर्विस चालू ही तो उस समय आये 60-65 लोग और जब खाने का समय रहेगा 12 एक बजे तो अचानक से खाने के समय जो लोग आये रहते हैं वो अपने पडोसियों अपने रिस्तेदारों को फोन करके या उनको टाइमिंग बता देते हैं अगर आपको प्रभू का वचन नहीं सुनना कोई बात नहीं आप किवल खाने के लिए आ जाईएगा 12 एक बजे खान 30-130 खाने के समय और उसके बाद वो कहाँ चले जाते हैं क्या है कुछ नहीं कुछ पता नहीं तो मेरे प्रियों यह हो गया है क्या मगर कलीशिया को क्या चर्च को यह खाने का ऐसा करना चाहिए कि भई ठीक है लोग खुश होके या किसी उपलक्ष में जनम दिन के या थैंक जो बीग ठीक है मगर लोगों को अकर्षित करना कि लोग आएं दूसरे चर्च छोड़के हमारे चर्च में आये क्योंकि हमारे हाँ खाना भी मिलता है यह चाय कफी नाश्यता भी मिलता है नहीं मेरे प्रियों तो फिर यह हम असी के समान हो जाएंगे कि जो लोग ईशुमस बेली हम दूसरों को ऐसा उत्तेजित करेंगे कि वो भी खाने के लालज उनको हम लालज दिलाएंगे तो यह बात सही नहीं है मेरे प्रियों दूसरा कारण क्यों कई लोग प्रभुईशु की सेवा करना चाहते हैं कर रहे हैं परन्तु उनका उद्देश उनका जो कारण है मोटे वो सही नहीं है बाइबल बताती है फिलिपियों की किताब अगर हम पढ़ें पहला अध्याए और 15 और 16 फिलिपियों की किताब पहला अध्याए और 15 और 16 बड़ा प्यारा वचन लिखा हुआ है वहाँ पर कि कहाई के लिए लोग भई सिवा कर रहे हैं देखिये लिखा हुआ है कुछ तो डाह और जगड़े के कारण मसी का प्रचार करते हैं कुछ भली इच्छा से कई एक तो यह जानकर कि मैं सुसमचार के लिए उत्तर देने को ठराया गया हूँ प्रेम से प्रचार करते हैं आप किस कटेगरी में हैं मेरे भाईयों मेरी बहनों कही के लिए आप प्रचार कर रहे हैं यहां स्पश दिया हुआ है पॉलूस लिखता है कुछ डाह, ईश्या, एनवे के कारण, स्ट्राइफ के कारण प्रचार कर रहे हैं परन्तु कुछ गुडविल से प्रचार कर रहे हैं कुछ लोग सेल्फिश एम्बिशन से कर रहे हैं नॉट सिंसियरली मेरे प्रियो कई बार हम देखते हैं अरे उसकी पत्नी प्रचार कर रहे है तो मेरी पत्नी क्यों नहीं करे है आपकी पत्नी को भले बोलना नहीं आता ठीक से बताना नहीं आता भाशा नहीं आता बाइबल पढ़ना नहीं आता नॉलिज नहीं है बाइबल का मगर फिर भी न तो बाइबल हमें चितावनी देती है, इस उद्देश से हम सीवा ना करें मेरे पियो। देखिए एक और वचन कहता है फिलिपियों की किताब दूसरा अध्याय और उसका 21 वचन वहां लिखा हुआ है क्योंकि सब अपने स्वार्थ की खोज में रहते हैं ना कि इशु मसी की यहां पॉलूस बड़े दुख के साथ कह रहा है सब लोग कहाई के लिए अपने स्वार्थ की खोज में रहते हैं ना कि इशु मसी की इशु मसी के राज जी इशु मसी के सुसमाचार से उनका कोई लेना देना नहीं उनका स्वार्थ पुरा होना है अब जैसे कन्वेंशन आयुजित करते हैं तो स्पीकर्स बुलाते हैं अलग लग जगाओं से तो मेरे प्रियु मैं जहां जाता था कलीशिया में वहां पर वह जो पास्चर साब थे उनका लड़का एक बाइबल कॉलेज में पढ़ता था तो जो बाइबल कॉलेज का साल बुला रहे हैं अब वो जो उनके प्रोफेसर थे उनके जो बाइबल कॉलेज टीचर थे वह एक ही सब्जेक के बारे में बताते थे और बही कन्वेंशन हुआ लोगों से कॉंट्रिबिशन लिया आपने मतलब फंड्स की अपील की लोगों से डोनेशन दान चंदा लोगों ने दिया उसके बाद स्पीकर आप अपने स्वार से बुला रहे हैं आपके लड़के का बाइबल कॉलेज का टीचर को आपने बुला लिया ताकि बाइबल कॉलेज में अच्छे नमबर दें आपके लड़के से खुश रहें वो उसकी देख भाल करें अरे देखो यह मेरा स्टूडेंट का पिताजी ने अपने चर्च में में को स्पीकर के रूप में बुलाया मैं उसको ज्यादा नमबर दूँगा मैं उसकी विशेश केयर करूँगा विशेश चिंता करूँगा यह स्वार्थ है मेरे पी और जबकि आत्माय नहीं बचरी है एक साल सुन नहीं कि पहले साल अगर पांच बची तो दूसरे साल 15-20 बचे ऐसा कुछ नहीं जो पिछले साल भी बची वो जो जिनको बप्तिस्मा लेना है कुछ लोग थोड़े बहुत बच गए तो बच गए मगर कोई आत्माओं में रिवाइवल आ जाए या बच जाए या जो पाप नहीं दिख रहा है इश्व मसी ने क्या कहा तुम उनके फलों से जानोगे पहचानोगे तुम मेरे प्रियों क्या हम स्वार्थ से सेवा करना है इश्व की अपने स्वार्थ से हम देखते हैं कि कई लोग वो एक ही पास्टर को एक ही वो चर्च के उसको बुलाइंगे क्यों क्योंकि वहां से उनको सपोर्ट आता है हर मेने पैसे मिलते हैं उनको उनको आत्माओं की बचाय जाना नाश होने से बचाय जाने से लेना देना नहीं है केवल उनको अपने सपोर्ट के लिए रहे हमारा वो फंड्स देते हैं भीजते हैं फॉरेंस से यहाँ इंडिया से भी हमको देते हैं वो लोग पैसे हर मैने भीशते हैं करके तो हम उन्ही को स्पीकर के तौर पे बुलाएंगे तो मेरे प्रियों चेक कीजे आप अपने आपको जाचे भजन साइता 139 में दाउद राजा कहता है हे प्रभु मुझे जाच मुझे परक सर्च मी एक्जामेन मी नो माई हार्ट मैं किस उद्देश से सेवा कर रहा हूं बाइबल बताती है परमेश्वर मनुष के रूप जैसा नहीं देखता मनुष तो बहरी रूप देखता है परमेश्वर जो है हिर्दय को देखता है हिर्दय को देखता है आपकी भावनाओं को आपके मन को वो जाचता है वो जाचने वाला है आपकी भावनाओं आपके विचारों का किस उद्देश से किस विचार से आप प्रभू की सेवा कर रहा है मेरे प्रियों आप अपने आप को जाचें कि किस उद्देश से आप सेवा कर रहे हैं प्रभू ईशु मसी की क्या किवल पैसे के लिए कि अरे मैं उसको बुला लूँ स्पीकर के रूप में वहां से में को फॉंड्स मिल जाएंगे वो में को सपोर्ट करता है तो मैं उसको बुलाऊंगा करके नहीं मेरे प्रियों बैबल बताती हमारा परमेश्वर हमारे हिर्दय को जाचता है अगर हम पढ़ेंगे यर्मिया उसका सतरा और उसका दस बड़ा प्यारा सुन्दर वचन है वहां लिखा हुआ है मैं यहवा मन को खोचता और हिर्दय को जाचता हूँ ताकि प्रतेक जन को उसकी चाल चलन के अनुसार अर्थात उसके कामों का फल दूँ मेरे प्रियों परमेश्वर जांचता है मन को खोशता है ताकि प्रतेक जन को उसकी चाल चलन के अनुसार उसके कामों का फल दे एक देखने वाला है आप चाहे कहीं अंधेरे में कर रहे हो चाहे पाहाड में, चाहे गुफा में कहीं पर भी आप कर रहे हो कोई देख न Questions रहो परन्तो एक CCTV लगा हुआ है वो कभी खराब नहीं होता कभी बन नहीं होता या उसका आउट ओफ रेंज नहीं होता परमेश्वर की आँखें है वो भले और बुरे दोनों को देखते रहती है बाइबल बताती है कि उसके सामने कुछ भी छिपा नहीं है अगर हम पढ़ेंगे इबरानियो 4.13 में Everything is naked before him उसके सामने कुछ भी छिपा हुआ नहीं है मेरे पुटियों नितिवचन 15.3 में लिखा हुआ है यहुआ कि आँके सब स्थानों में लगी रहती है वो बुरे भले दोनों को देखते रहती है मेरे प्रियों चाहे आप कोई organization में, mission organization में, children home में या कोई ministry में as a employee काम कर रहे हूँ क्या आप केवल पैसे के उद्देश से करते हैं अरे जो तंखा मिल रही है उसी के लिए में कोई करना है परन्तु अगर आप ministry के लिए travel भी कर रहा है मगर क्या आप train में, plane में आना जाना कर रहा है क्या आप issue के बारे में लोगों को बताते हैं या नहीं केवल मिनिस्ट्री में, meeting में में मुझे प्रचार करना है केवल मुझे पैसे मिल रहा है जो काम के लिए वो ही काम करना है मगर आपका हिर्द है में आपके मन में ये इच्छा है कि मैं प्रचार करूँ, मैं लोगों की आत्माओं को बचाओं जो अंधकार में है जो आत्मत्या करने वाले है जो गुलामी में है उनको मैं आपका सुसमाचाज सुनाओ क्या आपके दिल में है ये केवल और्गनाजिशन में पैसे मिल रहा है, सैलरी मिल रही है उसी का बस काम करना नहीं मेरे प्रचार ऐसा हमें ज्याशना है अपने आपको देखना है और हम देखते कि कई लोग लोगों के आप विजिट करते हैं काहे के लिए क्योंकि खाना, अरे ये ब्रदर अच्छा खाना खिलाते हैं, ये ब्रदर अच्छा सिस्टर अच्छा नास्ता कराती है उसके कारण वो लोग विजिट करते हैं तो मेरे प्रियों हमको देखना है और कई एक और कारण है कि कुछ लोग सेवा जो करते हैं दिखाने के लिए दिखाने के लिए सेवा करते हैं बाइबल में हमको बताया गया है मत्ती की किताब छटवा ध्याय और उसका एक से लेके चार वचन तक वहां दिया हुआ है मत्ती छे उसका एक से चार ये शुमसी ने बड़ी स्पष्टा से बताया है मत्ती छे और उसका एक से चार सावधान रहो तो मनुश्यों को दिखाने के लिए अपने धर्म के काम ना करो नहीं तो अपने स्वर्गी पिता से कुछ भी फल ना पाओगे इसलिए सावधान कर रहा है ये शुमसी कह रहा है मनुश्यों को दिखाने के लिए अपने धर्म के काम ना करो नहीं तो अपने स्वर्गी पिता से कुछ भी फल ना पाओगे इसलिए जब तू दान करे तो अपने आगे तुरही ना बजवा जैसे कप्टी, सभाओं और गलियों में करते हैं जब आप दान कर रहे हैं तो वो तुरही ना बज़ाए क्या वो ताकि लोग उनकी बढ़ाई करें मैं तुम से सच कहता हूँ वे अपना प्रतिफल पा चुके परन्तु जब तू दान करे तो तेरा दहीना हाथ करता है उसे तेरा बाया हाथ ना जानने पाए ताकि तेरा दान गुप्त रहे तब और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा मेरे प्रियों अगर आप दान देते हैं अगर आप ओ अच्छा काम करते हैं भला काम ओ दिखाने के लिए नहीं करें नहीं तो आप यहीं इस दुनिया में प्रतिफल पालेंगे, परमेश्वर, पिता, सुर्गी, पिता से unlimited जो आशिशे हैं इनाम है वो नहीं प्राप्त कर सकेंगे, मनुष्ध देखने के बात हो सकता, आपकी तारीफ करें, आपकी प्रशंसा करें, परन्तु वो limited आशिश रहे की आशिशे हैं, आगे में हम पढ़ते हैं, मत्ती छे, पांच, छे में जब तु प्रात्ना करें तो कप्टियों के समान ना हो, क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए राधना लैयों में, सडकों के मोडों पर खड़ें का प्रात्ना करना उनको अच्छा लगता है, मैं तु प्रात्ना से जो गुप्त में है, प्रात्ना कर, तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है, तुझे प्रतिफल देगा, प्रात्ना करना है तो ऐसा नहीं लोगों को दिखाने के लिए, मेरे प्रियों, ठीक है, कलीशिया में, चर्च, हाउस प्रेयर मीटिंग में, एक सा परतना कर रहे हैं उपवास परतना ठीक है मगर आपको गुप्त मे भी परतना ज़्यादा करनी है क्योंकि लोगों के कारीफ करके आपको इनाम देदेगा परन तु परमेश्वर से आपको प्रतिफल नहीं मिलेगा और देखेंगे उपवास भी जब आप करते हैं तो ऐसा नहीं कि सब को बता के उपवास करें कि मैं उपवास कर रहा हूं मतीज़ छे के सोला में लिखा हुआ जब तुम उपवा मैं तुम से सच कहता हूं वह अपना प्रतिफल पा चुके परन्तु जब तु उपवास करें तो अपने सिर पर तेल मल मूध हो ताकि लोग नहीं परन्तु तेरा पिता जो गुप्त में है तुझे उपवासी जाने इस दशा में तेरा प्रतिफल तेरा पिता जो गुप्त म देगा मेरे प्रियो एक प्रतिफल देने वाला है परमेश्वर उपवास करना है तो आप लोगों को बता के नहीं अरे मैं चालीस दिन का उपवास कर रहा हूं या दस दिन का या पंदरा दिन का उपवास कर रहा हूं गुप्त में आप उपवास रखे और ऐसा नहीं कि मुझ इख लोग देख लेंगे आप लोगों को दिखा देंगे तो आपको प्रतिफाल मिल जाएगा गांब सवर्गी पिता से ईशू मसीर से प्रति फल नहीं उपवास रखिए प्रात्ना कीजिए आपको प्रतिफल इनाम स्वर्क से स्वर्क का परमेश्वर देगा जिसके पास अनलिमिटेड ब्लेसिंग है जिसके पास बहुत आयत की आशिशे हैं जो मनुष्य कभी नहीं दे सकता वो आशिशे इतनी बड़ी आशिशे आललुया और म हम देखते हैं कि लोग दिखाने के लिए मैंने कई लोगों के बारे में सुना वो चर्च आते थे मेरे प्रियों उनके पास कार नहीं रहती थी तो भई कार नहीं है घर में तो चर्च आने के लिए लोगों को देखने के लिए दिखाने के लिए क्या करते थे वो किराय में क लेकर चर्च आते थे, तीन घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, ताकि लोग देखें, अरे, कार में आ रहे हैं, दिखने, दिखाने के लिए ना छोड़ दीजे, अगर आपकी ऐसी आदत है, अरे, ये ड्रस पहन के जाओ, ये कोट, ये साड़ी पहन के जाओ, ये सलवार सू पहन के जाओ, तो लोग मुझे देखेंगे, कहींगे, अरे, कितना अच्छा हैंसम ये गहने पहन के जाओ, ये जुवैलरी पहन के जाओ, ये घड़ी पहन के जाओ, तो लोग मेरी तारीफ करेंगे, नए, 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 मेरे प्रियों, चर्च वो जगा नहीं है, ओ, प्रात बड़ा उनका नाम करवातें अरे फलाना ने इतने हजार पैसे दिये कर्वेंशन के विल्डिंग इंप्रेशन हो जाएगा, आपको तो यहीं इनाम मिल गया, तो स्वर्गी पिता से कैसे आपको और इनाम मिलेगा, मेरे प्रियों, देखिए, कोई अनॉंस्मेंट करवाने की ज़रूत नहीं है, गुप्त में दीजे न, ईश्व मसी ने खुद कहा, तेरा जब तू दाय हाथ स देता है, तो देरा बाय हाथ ना जानने पाए, कितना देरा क्या है, करके सोचिए, कप्तियों के समान नहीं, हिपोक्रिट्स के समान नहीं, इश्व परमेश्वर क्योंकि हिर्दय को जांसता है, और मेरे प्रियों, हम देखते हैं, लोग, काफी मसीही लोग, बर्डे पार् या धन्यवादी प्रोमोशन का उपलक्ष में या कोई भी पास होने या सेलेक्शन होने पर वीशा मिलने पर वो भूजन कराते हैं लोगों को बुलाते हैं पार्टी करवाते हैं तो मेरे प्रियों बाइबल हमें बताती हैं बड़ा सुन्दर ईशु मसें ने कहा लुका चौदा बारा तेरा और चौदा में लुका चौदा बारा तेरा और चौदा तब उसने अपने नेवता देने वाले से कहा जब तु दिन या रात को भोजन करे तो अपने मित्रो या भाईयों या कुटम्बियों या धनवान पडोसियों को ना बुला कहीं ऐसा ना हो कि वे भी तुझे नेवता दे और तेरा बदला हो जाए परनन तु जब तु भोज करे तो कंगालो टूंडो लंग्डो और अंधो को बुला किसको मना कर रहा है बुलाने के अपने मित्रो या भाईयों या कुटम्बियों या धनवान पडोसियों को ना बुला कहीं ऐसा नहों कि वे भी तुझे नईवता दे आ रहे आप अपने परोशी को बुलाएंगे अपने रिस्तेदार को बुलाएंगे तो आपके लिए वो गिफ्ट लाएगा या अगली बार आपको भी बुलाएगा अपने बर्डिप पार्टी में फंक्शन में या प्रात्ना म लंगडों और अंधों को बुला किसको बुलाना कंगाल लोग आपके शहर में आपके गाओं में भीकारी लोग दिखते होंगे उनको बुलाओ तुंडे लोग लंगडे लूले लोग स्टेशन में मिल जाएंगे बस्टैंड के पास मिल जाएंगे चौक में मिल जाएंगे स तुझे बदला देने को कुछ नहीं, परंतु तुझे धर्मियों के जी उठने पर इसका प्रतिफल मिलेगा, सूचिये, जब आप कंगालों, टुंडों, लंगडों और अंदों को बुलाएंगे, तब आप धन्य होंगे, क्योंकि उनके पास तुझे आपको बदला देने को क कुछ नहीं, परंतु तुझे धर्मियों के जी उठने पर इसका प्रतिफल मिलेगा, गिव विदाउट एक्स्पेक्टिंग एनिफिंग इन रिटर्ण, आप भोजन खिला रहे हैं, सूचिये, आप उनको बुलाएंगे, अनाथों को बुलाएंगे, कंगालों को बुलाएं जिनको कोई बुलाता नहीं, जिनको बासी खाना पड़ता है, वो आपका स्वादिस भूज को खाके आनन्दित होंगे, इशू का प्रचार होगा, प्रसार होगा, अरे कौन है ये लोग मसील होग है, और आपको स्वर्गे पिता से इनाम प्रतिफल मिलेगा मेरे प्रियों, तो इसलिए जब भी आप भूजन कराएं अपने घर में, अपने कलीसिया में, अपने फ्रेंड्स में याद रखिए, इस बात को मत भूलिएगा मेरे प्रियों, और एक और उद्देश है जो लोग करते हैं इशू मसी की सेव का यागर हम पढ़ेंगे, पहला तिमो थी और उसका चटवा ध्याय और उसका पांचवा और जटवा वचन पहला तिमो थी चटवा ध्याय पांच और छे वचन और उन मनुश्यों में वेर्थ रगड़े जगड़े उत्पन होते हैं, जिनकी बुद्धी बिगडगई है, वे सत्य से विहीन हो गई हैं, जो समझते हैं कि भक्ति कमाई का द्वार है क्या समझते हैं वो ये लोग कि भक्ति कमाई का द्वार है भई पैसे कमाना है अरे आप मीटिंग आयो जित कीजे मिनिस्ट्री में आ जाईए पैसे कमाना है तो पर छटवा बचन कहता है पर संतोर सहित भक्ति बड़ी कमाई है English में दिया हुआ है Some who suppose that Godliness is a means of gain फाइदे के लिए कमाने के लिए From such withdraw yourself Now Godliness with contentment is great gain संतो सहित भक्ती बड़ी कमाई है आगे दिया हुआ है पर क्योंकि ना हम जगत में कुछ लाए है ना कुछ ले जा सकते है पर यदि हमारे पास खाने पीने और पहनने को हो इनहीं पर संतोश करना चाहिए पर जो धनी होना चाहते हैं वे ऐसी परिक्षा और फंदे और बहुत सी वेर्थ और हानिकारक लालसाओं में फस्ते हैं जो मनुश्यों को बिगार देती है और विनाश के समुद्र में डुबा देती है दस्वावचन कहता है क्योंकि रुपियों का लोब रुपए का लोब सब प्रकार की बुराईयों की जड़ है जिसे प्रात करने का प्रैत्न करते हुए बहुतों ने विश्वास से भटक कर अपने आपको नाना प्रकार के दुखों से चलनी बना लिया है for the love of money is the root of all kind of evil many have pierced themselves with many sorrows मेरे प्रियों why you want to be trapped आप क्यों गायल होना चाहते हैं क्यों आप अपने आपको नुकसान पहुचाना चाहते हैं दुखों से क्यों चलनी करना चाहते हैं रुपए खराब नहीं है परन्तु रुपियों का लोब लालच नहीं करना कुलूसियों तीसरा ध्याय और उसका पांचवा बचन कहता है कुलूसियों तीसरा ध्याय पांचवा बचन इसलिए अपने उन अंगों को मां डालो जो पृत्वी पर है अर्थात वहविचार अशुद्धता दुष्कामना बुरी लालसा और लोब लोब लालच जो को जो मूर्ति पूजा के बराबर है जो दस आग्याय दी गई थी परमेश्वर ने अपने लोगों को उसमें से एक आग्या है तू लालच नहीं करना निर्गमन बीस सत्रा में यू शेल नॉट खौवेट पराय अपनी पडोस की स्त्री का पडोस के मकान का उनके जानवरों का धन संपत्ति किसी भी वस्तू का लालच नहीं करना क्या आपके मन में लालच होता अरे ये पास्टर के पास ये वाला आईफोन वाला नया लेटेस्ट वाला मॉबाइल है कैमरा है चलो मेरे पास भी हो नहीं मेरे प्रियो लालच नहीं करना है बाइबल सुष्टा से हमें बताती है कि लालच ओ, लालच से बड़ा नुकसान होता है खासतार से पैसों का लालच अपने आपको हम लोग जाचे मेरे प्रीयों के क्या किस उद्देश से हम प्रभू येश्व की सेवा कर रहे है क्या लालच के कारण कर रहे हैं पैसों का लालच या भक्ती हमने समझ ली है कमाई का द्वार है आज हम देखते ओ कई नौर्थ इंडिया में जहां मैं रहता हूँ वहाँ पर और लैप विंग मीटिंग होती है जैसे 11 से लेके 13 तारिक तक एक चर्च में मीटिंग है तो दूसरे चर्च ने भी वह 11 से लेके 13 तारिक तक का मीटिंग किया तीसरे चर्च ने भी किया तो क्या हो रहा है मेरे प्रियोग जो मसीही लोग हैं जो विश्वासी लोग हैं वो तो उतने ही लिमिटेड है थोड़े है वो तीन-तीन जगा उनी दिनों में कैसे जाएंगे उनको तो पूरा अच्छा अलग प्रकार का प्रचार नहीं मिल पाएगा क्यों हमें देखना है लोग कहते हैं अरे हमने पास्टर को दिल्ली बंबई से आरा प्रचार हम जिनके साथ मिशन संस्था के साथ जुड़े हुएं वो प्रचार करेंगे वो तयार नहीं रहते कि दूसरे अगले महिने कर दो दूसरे दिनों में कर दो जब खाली है जब कोई मीटिंग नहीं है तो जो थोड़े बहुत विश्वासी ह है वो तीन जो अलग-अलग मीटिंग हो रही है एक ही शहर में कुछी दूर जगाओं में परन्तु लोग बट गए उससे क्या हो रहा है रिसोर्स का वेस्ट हो रहा है हम देखी कॉर्परेट वर्ल में प्राइवेट कंपनीज में देखते हैं एफिशेंटी एफिशेंसी औ प्रोडक्टिविटी पर ध्यान दिया जाता है कि बेस्ट मैक्सिमम उसको यूटिलाइज करना है रिसोर्सेस को तो क्या हम कर रहे हैं और जैसा तीमोथीस में हमने पढ़ा कई लोग सोचते हैं कि अरे भक्ती तो कमाई का द्वार है अच्छी कमाई हो जाएगी भाई मीट बड़ी आयुजित करा रहे थे तो थोड़ा डोनेशन के लिए हमने डोनेशन दिया उनको और जाते वक्त देखा तो अरे उनकी जो बाईक थी एकदम खटा रहा थी उसका हैंडल अंडल हिल डूल रहा था हैडलाइट हिल डूल रही है खटारा बाईक और जब मीटिंग आ बड़े अती थी गर्ण लोग आये कुछ महिनों बाद फिर से वो दुबारा आये देखे मैंने अरे लाल कलर की नई गाड़ी खड़ी हुई है तो उनसे पूछा भई कहां कैसे बोले हां मैंने ये ली है सूचिये मतलब मीटिंग से और मीटिंग में ही उतनी उनको वो हो ग बैता हो जिस प्रचारक को वो बोल रहा है की फ्री सीट है सबको कोई बैसे मैं लेता हो जिसको जहां पैठना है वहां बैठो परंतु वो पास्टर यो बेच रहे है वहां खड़े होके कुर्सियों का दाम दे रहे हैं यहां बैटना है वी आईपी सीट में तो इतना पैसा दो इतना दो करके और जब डोनेशन लेने आये तो बोले कि मैंने कार देखा हुआ है कार लेना चाहता हूँ मैं शुरूम में जाके मैंने कार देखी है और अभी मुझे पता नहीं शायद वो कार भी ले लिये हूँ तो मेरे प्रियू बाइबल हमें सावधान कर रही है कि कहा ही क्लिए वाट इस यो मोटिव इन सर्विंग दा लॉर्ड क्या आपका उद्देश है क्या कारण है क्या आपकी इच्छा क्यों इस इच्छा से आप सेवा करना है पैसे के लिए कमाई का द्वार आपने समझ लिया इसको मिटिंग आयो जित कराओ उसको बुलाओ बड़े बड़े प्रचारा को तो नेता लो को कोई बुला लो भीड देखेंगे वो खुश हो जाएंगे आपको कोई सरकार में पोस्ट दे देंगे अलप संख्या कायो का सदस्य बना देंगे उसका कोई वो बना देंगे आपको क्या आपका उद्देश कोई लालच है बाइबल साफधान करती है लालच नहीं करना पोस्ट का पद का पैसो का पोजिशन का कि या उसको बुलाओ मैं ये मीटिंग आयो जित करूं नहीं ये में को फायदा हो जाएगा केवल ये बात ध्यान रखें आत्माओं को बचाना आत्माओं बच रही है की नहीं रिवाइबल आ रहा है की नहीं नहीं तो वेर्थ है और लोग कहेंगे इश्मसी ने कहा है क्या अरे मैंने तुम्हारे नाम से दुस्ता आत्माओं को निकाला बिमारों को चंगा किया पर मिश्वर कहाएगा मैं तुम लोगों को नहीं जानता कुकर्मियों दूर हो मेरी नजरों से क्योंकि उन्होंने सच्चे मन से वो सिंसियारिटी से सही उद्देश के साथ सेवा नहीं किये एक और पास्टर को मैं जानता हूँ मेरे प्रियों वो मीटिंग आयोजित किया एक बहार से वो आये प्रचारक और प्रचारक के बाद तो चले गए और उसके बाद वो पास्टर सहाब ने बड़ी सी पलसर बाइक खरी दी महेंगी वाली जो एवरेज भी बहुत कम देती है मगर देखिए कहां से आये भई पैसे वो जो प्रचारक को बुलाये थे उन्होंने पैसे दिये उनको डोनेशन दिया उसी से उन्होंने खरीद लिया तो सूचिए बाइबल सावधान करती है भक्ती कमाई का दुआर नहीं है संतोर सहित भक्ती यही बड़ी कमाई है मेरे प्रियो तो इसलिए हम देखते हैं ये सब कारणों के कारण परमेश्वर का राज ये नहीं बढ़ रहा है 2020 साल हो गए आज भी गाउं गाउं में इश्वमसी का नाम नहीं सुना गया कई शहरों में कई बस्तियों में कई कॉलोनीज्व में इश्व के नाम को नहीं जानते पारले जी, कोको कोला पेप्सी कोला वह भी फॉरें से फंड आ रहा है लोग पैसे दे रहा है गरीब गरीब लोग अपनी कमी घटी में से दे रहें परन्तु उसका मिस्यूज हो रहा है जहां प्रचार अंड्रीज्ट लोगों को नए लोगों को जो लोगों ने समझा नहीं सुना उन तक होना चाहिए तो जिनको सुन जिनोंने सुन लिया है हजार बार सुन लिया उनको ही बताया जा रहा है उनको ही समझाया जा रहा है नहीं मेरे प्रियों ये बैबल का वचन कहता है जो वचन हम सुन रहे हैं ये कहाई के लिए हमें सिखाने के लिए है और सुधारने के लिए है अगर हम पढ़ेंगे बैबल में से किस प्रकार से जो बाइबल का वचन है कहाई के लिए लिखा गया है दूसरा तिमोथी तीसरा ध्याय सोलवा वचन संपूर्ण पविश्चास्त्र परमेश्वर की प्रेड़ना से रचा गया है और उपदेश समझाने और सुधारने और धार्मिक्ता की सिक्षा के लिए लाबधायक है सत्रवा वचन कहता है ताकि परमेश्वर का जन सिद्ध बने और हरेक बले काम के लिए तत्पर हो जाए कही के लिए पूरी जो बाइबल की हमने इतने वचन सुने है पढ़ते हैं परमेश्वर की प्रेड़ना से रचे गया है और उपदेश समझाने सुधारने और धार्मिक्ता की सिक्षा के लिए लाबधायक है समझाने के लिए और सुधारने के लिए मेरे प्रियो तो हम देखें अपने आपको हम अपने आपको जाचे किस उद्देश से what is your motive in serving the Lord क्या उद्देश है आपका और Bible में दिया हुआ है मेरे प्रियो जो सबसे बड़ा Apostle है जो सबसे बड़ा प्रेरित है पॉलूस वो किस प्रकार की सेवा करता था अगर हम पढ़ेंगे पहला थिसलोनियो उसका दूसरा अध्या है और नवववच्छन पॉलूस कहता है क्योंकि है भाईयो तुम हमारे परिक्ष्रम और कस्ट को स्मरन रखते हो हमने इसलिए रात दिन काम धंदा करते हुए तुम में परमेश्वर का सुसमचा प्रचार किया कि तुम में से किसी पर भार ना हो रात दिन काम करते हुए पॉलूस क्या करता था केवल सेवकाई नहीं करता था वो साती सात तंबू बनाने वाला था He was a tent maker कहे के लिए वो रात दिन काम धंदा करता रहता था वो भी आराम से रहता अरे छे दिन आराम करो एक दिन काम करो नए वो काम भी करता था अपना सेकुलर जॉब ताकि किसी पर भी भार ना हो और हम देखेंगे दूसरा थिसलोनियों उसका तीसरा ध्यायत और उसका साथवा और दसवा वचन क्योंकि तुम आप जानते हो कि किस रिती से हमारी सी चाल चलनी चाहिए क्योंकि हम तुमारे बीच में अनुचित चालना चलें और किसी की रोटी मुफ्त में ना खाई देखिए किसी की रोटी मुफ्त में ना खाई पर परिक्ष्रम कस्ट से रात दिन काम धंदा करते थे कि तुम में से किसी पर भार ना हो या नहीं कि हमें अधिकार नहीं परंतु इसलिए कि अपने आपको तुम्हारे लिए आदर्श ठराए कि तुम हमारी सीचाल चलो क्योंकि जब हम तुम्हारे यहां थे तब भी हम यह आग्या तुम्हें देते थे कि यदि कोई काम करना ना चाहे तो खाने भी ना पाए मेरे प्रियों क्या हो रहा है क्या हम ऐसा काम कर रहे है पॉलू उसने इतनी कलीसियाओं की स्थापना की इतने उसने वो बाइबल के पत्रियां लिखी उसने परंतु वो क्या फुल टाइम था नहीं वो अपने कमाने काम धंदा करता था भार ना हो किसी पर बर्डन ना हो हमने देखते हैं कि आज बिचारे ओपास्टर लोग घर में विसिटिंग के लिए आते हैं उनको मिशन से भी थोड़ा बहुत पैसा मिलता है घर घर में भी जाते हैं कुछ ना कुछ मिल जाए गरीब लोगों के आँ जा रहे हैं जुगी जोपड़ियों में जा रहे हैं विचारे गरीब लोगों के पास पैसे स्कूल के बच्चों के लिए नहीं है और खाने के लिए कम पढ़ रहा है सबको अरे आईए आईए आप प्रभू के दासने चाहे कोई भी कलिस्या हो और वो उनको कुछ भेट देते हैं दान देते हैं परन्तु विश्वासी बेचारा कितना संघर्शों का सामना करता रहता है मेरे प्रियों क्या उस देश से आप सेवा कर रहे हैं क्या आपका उदेश पॉलू जैसा है कि मैं प्योर सुसमचार सुनाओ किसी पर भार न हूँ मैं किसी पर भार न डालों किसी पर बोज न बनो बोज का कारण न बनो प्रियर्टों के काम उसका बीसवा ध्याय और तैंतीस और पैंतीस वचन में भी हम देखते हैं पॉलूस कहता है मैंने किसी के चांदी, सोने या कपड़े का लालच नहीं किया तुम आप ही जानते हो कि इनी हातों ने मेरी और मेरे साथियों के आवशकता पूरी की मैंने तुम्हें सब कुछ करके दिखाया कि इस रिती से परिक्ष्रम करते हुए निर्बलों को संभालना और प्रभू इश्यू के वचन स्मरण रखना अवश्य है जो उसने आप ही कहा है लेने से देना धन्य है इश्यू ने क्या कहा है लेने से देना धन्य है blessed is to give than to receive मेरे प्रियों अपने आपको जहां चे हालिलूया मैं किस भावना के साथ सेवा कर रहा हूँ किस उदेश सेवा कर रहा हूँ what is your motive in serving the Lord क्या हमने एक सेवकाई को एक वैपार बना लिया है has ministry become a money making business no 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 मेरे प्रियों पैसे कमाने का भक्ती पैसे कमाने का द्वार नहीं है परन्तु संतो सहीत भक्ती बड़ी कमाई है हमारा उदेश प्योर होना चाहिए शुद्ध होना चाहिए निर्मल होना चाहिए साफ होना चाहिए कि हम इशु के सुसमचार को इशु के क्रूस के प्यार को दुनिया को बताने वाले बन सके उसको बताएं इशु के कलवरी के प्रेम को आलेलुया आईए मेरे प्रियों अपने आप को जाचे हालेलुया ओ आखे बन कीचे प्यारी इशु हालेलुया काम करूंगा मैं उसके साथ रहूंगा मैं उसका काम करूंगा मैं मुन्जी का जरूरूरू काम करूंगा मैं उसके साथ रहूंगा मैं उसका काम करूंगा मैं मुन्जी का जरूरू ओ बुलाई मैं सुनूँगा ओ बुलाई मैं सुनूँगा काम करूंगा मैं मुन्जी का जरूरू प्यारे ईश्यू आप ने ये वचनों को पिता प्रेरित किया कि मैं बूलूँ आलेलुया आपके लोगों से पिता आपके दास लोग आपके प्रचारक लोग आपके पास्बान आपके पास्टर आपके सेवक पिता वो जाचे अपने मनों को किस उदेश के साथ वो सेवा कर र the great I am किस उद्देश से किस इरादे से किस मतलब से वो सेवा कर रहे हैं कि वल एक ही शुद निर्मल साफ उद्देश हो जाए कि ये शुक कलवरी के प्रेम को बताना है सुनाना है हाललुया जिसने प्यार किया दुनिया से हाललुया अपनी जान दे दी अपनी कीमती खून बहाया खून की आखरी बूंद बहाई ओ इशुद हिर्दे में प्रेम को भर दे और अपने जाए साकर मेंक में मों लाइक दी ओ जीजस में में मों लाइक दी गिव में ये हार दाट स्फिल वित लाव अपने सेवकों को अपने जैसा बना दीजे पैसों के लालच भूजन का लालच पेट की सेवा नहीं अपने स्वार्थ की सेवा नहीं डाहा और बैर से प्रचार नहीं के उद्देश से प्रचार नहीं कॉम्पडिशन के कमपैरिजन के उद्देश से प्रचार नहीं परन्तु आपके स्वच निर्मल ओ प्रचार के लिए लगा सकें पिता अपना दिल दिमाग येस लॉड अपनी शक्ती हाललूया अपने रिसोसेस कोई भी वेज़ ना हो कोई भी फेका ना जाए कोई भी खराब बरबाद ना हो हाललूया पैसे समान खाना कोई भी वेर्थ ना जाए खराब ना हो बरबाद ना हो हाललूया प्यारे येश्यू अपने दासों को अपने गली से लगाए उन्हें चूमिये उन्हें आनंदित कीजे उन्हें आशीश दीजे पिता ओ दिखाने के लिए लोगों को सिवा ना करे दिखाने के लिए प्रात्ना ना करे दिखाने के लिए उपवास ना रखे दिखाने के लिए दान ना दे परन्तु गुप्त में आपसे प्रतिफल पाने के लिए क्योंकि जो आप इनाम देंगे जो आप प्रतिफल देंगे कई हजार उल्लाकों गुण ओ ज्यादा रहेगा अलेलूया मनुष्की आशीश मनुष्की ओ प्रशंसा थोड़ी है समय के लिए उनकी उपीनियन उनके विचार बदल सकते हैं वो आज आपको अच्छा बोल रहे हैं कल हो सकता है बुरा बोल दें उनका कोई भरोसा नहीं परन्तु परमेश्वर जब बढ़ाएगा ओ उननती ओ ना तू पूरभ से पस्चिम से आती परन्तु परमेश्वर से आती है प्रमोशन ड़संट कम फ्रॉम एस्ट वेस्ट बदल बदल रहे हैं परमेश्वर ये श्य मसी से आती है वो ये श्य मसी इसी समय है अपने लोगों को छू के पिता उन्हें आशीश दीजे प्रेडित पौलूस के समान वो कह सके अप से मैं जिवित ना रहा प्रन्तु ये श्य मसी मुझ में जिवित है और मैं अपना जीवन ये श्य मसी के लिए जी रहा हू प्रेडित इस वचनों का वो पालन कर सके हम ये प्रातना को इश्यू के आशीश देने वाले नाम में मांगते हैं आमेन बोल ये धन्यवाद इश्यू थैंक यू जीजस धन्यवाद इश्यू हाललुया अगर आप इमानदारी से सेवा करेंगे ये श्यू मसी स्वर्गस में इनाम देगा और इस दुनिया में भी आपकी इमानदारी आपकी सच्चाई का प्रतिफल देगा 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 हाललुया जै ये श्यू जै ये श्यू आमेन हाललुया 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 जै ये श्यू विसादा एग जै झाललुया तिंडा आपकी जै ये श्यू ये शु जड़ रह जा लो मार आपकी ते बेगा